हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का मेरे चैनल howtogreenery में हार्दिक स्वागत है। मैं इस चैनल पे मैं आपको ग्रीनरी के बारे में बताती हूँ और आपको हेल्दी फूड जो होता है उसके बारे में भी बताती हूँ। उसके बारे में भी मेरी कुछ वीडियो मैंने इसमें डाली हुई है, तो वो आप भी देख सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, लाइक करें, कमेंट करें और कमेंट ज़रूर करें, जिससे कि मैं आपको अच्छी जानकारी दूं। अगर मैं कुछ मेरे में ऐसा लगे कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है तो वो मैं इम्प्रूवमेंट भी कर सकूं। तो आज हम बात करेंगे कि हमारे यहाँ तुलसी का पौधा बार-बार क्यों मर जाता है, तुलसी के पौधा आ, किस कारण से अच्छी तरह से ग्रो नहीं कर पाता, है ना, तो उसके बारे में बात करेंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक मेरा चैनल, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। तो देखो, ये तो मैंने तुलसी ज़मीन में लगा रखी है, तो ज़मीन में आप देखोगे तो तुलसी बहुत ही अच्छी तरह से चलती है, हेल्दी होती है, है ना। अच्छा, अब हम बात करते हैं इस तरीके के गमले की। आज मैंने चार पांच तरह के गमले सेलेक्ट किए हैं, जिनके बारे में मैं बताऊंगी कि किस को किस तरीके से कहाँ पे यूज होना चाहिए गमला, तभी आपके पौधे अच्छी तरह से ग्रो करते हैं, है ना। क्योंकि तुलसी का पौधा आपने देखा हो कुछ दिन बाद ना उसमें वो हो जाता है, बार बार मर जाता है, बार बार मर जाता है, तो बहुत परेशान हो जाते हैं। तो आप ना साल भर हरा भरा रहे, अच्छे से ग्रोथ करें, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो तो मैंने आपको बोल दिया, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलो है ना, चैनल शुरू करते हैं। तो आप देखो, प्लास्टिक के गमले में जो लोग तुलसी लगाते हैं, तो प्लास्टिक के गमले का उपयोग वही लोग करें जो लोग जहाँ पे थोड़ा सा ठंडा मौसम रहता है, जहाँ ठंडा मौसम रहता है आप वहाँ पे प्लास्टिक के गमले का यूज कर सकते हो। मतलब ठंडे इलाके में, जैसे पहाड़ी इलाके की तरह, वहाँ पे आप प्लास्टिक के गमले का उपयोग करो कि अगर पानी रुक भी जाता है, क्योंकि इन गमलों में ना छेद नहीं होता है, छेद नहीं होते हैं और इसकी जड़ें फिर अगर ज़्यादा पानी रहेगा ना तो प्रॉब्लम करेंगी। तो इन गमलों में छेद नहीं होता और जड़ें भी गर्म हो जाती हैं, इसका पानी तो बहुत ज़्यादा इसमें बहुत मरने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो इस जगह पे गर्म इलाकों में प्लास्टिक के गमले का प्रयोग ना करें, और जहाँ ठंडा इलाका है, जैसे पहाड़ी इलाका है, जहाँ ठंडा मौसम रहता है, आप वहाँ पे प्लास्टिक के गमले का उपयोग कर सकते हो, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। कोशिश करें कि वैसे प्लास्टिक के गमले में आप ना ही उगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और हम बात करते हैं दूसरे नंबर पर सीमेंट के गमले की। जो लोग सीमेंट के गमले में, है ना, जो सीमेंट के गमला यूज करते हैं और प्लास्टिक का पेंट कर देते हैं, तो उसमें क्या होता है कि वो पूरी तरह से ना उसके जो छेद होती हैं उसमें वो पूरी तरह से ढक जाते हैं और उसमें हवा पास नहीं हो पाती है और हवा जड़ों तक नहीं पहुंच पाती है, तो पौधा मर जाता है। और अगर आपको लगाना है बाज़ार से लाके, तो पहले उसको पानी में भिगो के रख दो आप, और पानी में भिगो के रखने के बाद 24 घंटे बाद तब उसमें आप एक प्लांट लगाओ, है ना। और कोशिश करो कि उस पर प्लास्टिक पेंट ना करो, सिंपल पेंट आप कर सकते हो।
आप, है ना, जूट के में लगाओ, किसी में भी, जूट के में तो बहुत ही अच्छा चलता है। ये देखो आप जूट के में बहुत लोग लगाते हैं तो जूट के में भी बहुत अच्छा लगता है, चलता है पौधा आपका। तो प्लास्टिक पेंट अगर कर देते हैं तो उस पर वो रुक जाता है तो पौधा आपका अच्छा नहीं चल पाता। तो आप कोशिश करो कि चौक पेंट ही करो उसके ऊपर, है ना। कुछ लोग सेरामिक पॉट जो आती है गमला, उसमें भी लगा देती हैं पौधे, तो उसमें भी मरने के चांस ज़्यादा रहते हैं, है ना। ये देखा होगा सेरामिक पॉट जो होते हैं आप थोड़े से कॉस्टली आते हैं, देखने में तो बहुत सुंदर लगते हैं, देखोगे आप तो बहुत सुंदर लगेंगे, है ना। लेकिन इनमें प्रॉब्लम ये है कि इसे एक तो ध्यान से रखना होता है, इसे टूटने का बहुत डर रहता है, और ये गर्मी में बहुत गर्म हो जाते हैं और ठंड में बहुत ठंडे हो जाते हैं इनको। और पता है आपको, इसको चमकदार मतलब इसमें शाइनिंग लाने के लिए कई तरह का पेंट यूज करती हैं जो हमारे पौधों के लिए बहुत हानिकारक होता है। और इसके में जो छेद होते हैं जिसमें हवा पास होती है वो भी बंद कर देते हैं, तो पौधों की जड़ तक हवा नहीं जा पाती। इसलिए इस तरह के गमलों का आप उपयोग नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सबसे बेस्ट होते हैं मिट्टी के गमले। मिट्टी के गमला सबसे अच्छा माना जाता है पौधों के लिए। मिट्टी के गमले में बहुत अच्छे से पौधे चलते हैं। तो आप इस तरीके का मिट्टी का गमला यूज करोगे तो पौधा आपका अच्छे से ग्रो करेगा, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। गर्मी जो गर्म इलाकों में रहते हैं लोग, है ना, वो ही इस तरीके का यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा। क्योंकि हमारे यहाँ तो टेम्परेचर आपने देखा है कि इधर, मैं तो नोएडा में रहती हूँ तो ज़्यादा टेम्परेचर होता है, तो हम मिट्टी के गमले में ना एक तो ठंडक बनी रहती है और जो पानी वेस्ट होता है उसमें छिद्र होते हैं तो वो निकल जाता है। तो इसलिए आप मिट्टी के गमले का यूज करें और आराम से इसमें हवा भी पास आराम से हो जाती है तो पौधा भी आपका हेल्दी हो जाता है। ये देखो मैंने ज़मीन में तुलसी लगा रखी है, तो ज़मीन का तो बहुत बात ही अलग ही है। ज़मीन में जो पौधे जितने हेल्दी होते हैं तो उसकी तो बात ही अलग है। और एक आप ना जूट का बैग, जूट का बैग भी आप पौधों के लिए यूज कर सकते हो, क्योंकि जूट में भी ना पानी आसानी से निकल जाता है। आपने देखा होगा बोरा बोलते हैं जो हमारे यहाँ, बोरे में भी अगर आपका रखे हुए पौधा तो बहुत अच्छे से चलेगा, क्योंकि उसमें ना एक तो पानी नहीं रुकता और उसमें ना हवा छिद्र बने रहते हैं तो हवा उसमें से आराम से क्रॉस होती रहती है, तो बहुत अच्छे से पौधा चलता है जूट के उसमें, आप देखोगे बैग में लगा के। तो मैंने सोचा कि आपको ये थोड़ा जानकारी दे देती हूँ कि किस तरीके के हमारे प्लांट्स मतलब ना मरें। और मोस्टली तुलसी जिसकी कि हम पूजा पाठ करते हैं डेली, है ना, उसको जब हो जाता है पौधा ख़राब तो बड़ा दुख होता है। और उसके ऊपर जो मंजरी आ जाती है, जब आप उसे तोड़ के ना अलग रख दो, उससे भी पौधे को थोड़ा नुकसान होता है। तो और बोरा अगर जूट के में आप लगाओगे, सबसे बेस्ट तो जूट का है, जूट का और मिट्टी का। और सीमेंट वगैरह का आप लगाते हो तो उसमें थोड़ा सा केयर करने की ज़रूरत है।
होता जी तुलसी।
तो ये मेरी थोड़ी सी जानकारी थी। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, है ना, और आगे शेयर भी कर देना अगर आपको। Thank you for watching, thank you, thank you so much.